नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भिंडी की एक ऐसी सब्जी जो शायद ही आपने कभी ट्राई की होगी। ये इतनी मज़ेदार लगती है ना। मैं इस सब्जी को बना रही थी ना तो सभी घर में बोल रहे थे कि क्या तो खुशबू आ रही है, और जब ये बन गई तो मैंने तो गर्मा गर्म रोटी के साथ खाया। ये है भिंडी प्याज की मसालेदार सब्जी। चलिए आपके साथ भी शेयर करती हूँ। उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है भिंडी। अब भिंडी को पानी से अच्छे से आपको वॉश कर लेना है, कपड़े से पोंछ लेना है, डंठल दोनों तरफ से निकाल कर बीच से कट लगा लेना और चेक भी कर लेना है कि कहीं कीड़े वीड़े तो नहीं है। उसके बाद तेल गरम करने रख दीजिए। जैसे ही तेल गरम हो जाए तो भिंडी आपको डाल देनी है और इसे आपको अच्छे से फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए भिंडी को मतलब तल लेना है आपको। तो देख सकते हैं भिंडी पर अच्छे से मार्क्स भी आ गए, कुछ इस तरह से हो जाएगी ये, तो आपको इसे निकाल लेना है। ये जो सब्जी है ना भिंडी प्याज की मसालेदार सब्जी, बनाना भी बहुत सिंपल है। अब वो तेल ज़्यादा था तो सिर्फ एक चम्मच जितना ही रखना है। उसके बाद इसके अंदर डाल देना एक चौथाई चम्मच जीरा। उसके बाद मैंने यहाँ पर ढेर सारा प्याज तो नहीं, पर समझ लीजिए तीन से चार प्याज है ये, जिसके छिलके निकाल कर इसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया था, बारीक टुकड़ों में। इसे हम एक से दो मिनट के लिए जीरे के अंदर भूनेंगे। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। इन सभी चीज़ों को और मसालों को प्याज के अंदर हम अच्छे से भूनेंगे तकरीबन एक से दो मिनट के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो से तीन टमाटर की प्यूरी, यानी कि समझ लीजिए दो से तीन टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिया था, तो वो डाल देंगे और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाए और टमाटर का भी कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो गया है। तो अब इसके अंदर ये जो फ्राई करके रखी थी ना भिंडी, वो आपको डाल देनी है। भिंडी डालने के बाद इसे हम अच्छे से एक बार इस तरह से मिक्स करेंगे। और हाँ, नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जितने मैंने बताया वही आप डालें। अच्छे से मिक्स करने के बाद ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है। चार से पाँच मिनट इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। तैयार है। इसे आप ऐसे भी खाएंगे मज़ा आएगा, या फिर गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.